हेई गाइज वाट्स अप माई नेम इस मुशराफ अली और वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल गाइज आज की वीडियो में मैं आपको नैचरल ग्रीन कलर ग्रेडिंग करके दिखाने वाला हूँ अपनी पिक्चर पे गाइज पिक्चर को अभी ओपन किया है मैंने और फोटसोड़ के अधर और अभी सबसे पहले एक अपनी पिक्चर के मैं हाईलाट शयडू सेट करूँ गाइज के पिक्चर की बहुत इंपोर्टेट चीज होती है हाइलाइट शेड़ो सेट करने के बाद अभी हम अपनी इस लेयर को कर देंगे मर्च लेकिन मर्च करने से पहले इसके थोड़ी सी ओपिसिटी कम कर लेते हैं और जैसे के गाइस मैंने स्टार्ट में बताया था कि डबल फ्रेमिंग वाली पिक्चर बना रहे हैं तो अभी दूसरी पिक्चर को मैं करने लगा हूँ और फोटो शॉप के अंदर पेस्ट इसी पिक्चर के साथ गैस दूसरी पिक्चर को मैंने अड़ोप फोटो शॉप के अंदर फेस्ट कर लिए और अटाइच करनी है अपनी पहली वाली पिक्चर के साथ और अभी मैं इस दूसरी पिक्चर की भी करने लगा हूँ हाइलेट शेटू की सैटिंग करने के बाद भी इस लेयर को कर देंगे मर्ज और गाइस कंट्रोल जे दबा के अब बनाएंगे हमें एक नहीं लेयर और नहीं लेयर बनाने के बाद हम अभी हम अपनी पिक्चर की करेंगे कलर ग्रेडिंग वह भी कैमरा रा से और गाइस कैमरा राक के अंदर कलर ग्रेडिंग करने के बाद मैं अपनी पिक्चर के उपर कैमरा राक के ही प्रीसेर से इस्वाल करता होता हूँ जो कि मेरी पिक्चर को बहुत ही जबरदस्ट बना देते हैं करने के बाद अभी थोड़ी सी ओपीजिटी हम अपनी इस लेर की कम कर देंगे और लेर को कर देंगे मर्ज और गाइस अभी हम जाने लगे हैं सबसे इंपोर्टेट टोपिक हमारी वीडियो के वह यह कि अभी हम अपने फेस वरक करने लगे अपनी पिक्चर का और गाइस फेस वरक हम पर डिपेंड करता है कि जितना अच्छा फेस वरक करेंगे अपने पिक्चर का उतनी ही खूबसूरत और उतनी नैसिरल बूटी हमारी पिक्चर के उपर नजर आएगी थाइस वरक करेंगे पिक्चर करता है कि जितना और उतनी हो झाल स्था पिक्चर कर दो झाल प्रमारी पिक्चर का उतनी है जह ज़ीज़ एतनी बुट्टी है कि अभी हम नहीं किया है कंप्लीट अपनी पिक्चर का फेस वरक वह भी मिक्चर बुरस टूल को यूज़ करते हुए और अभी हम अपनी पिक्चर को डालेंगे एक्सपोर एक्सपाइब के अंदर और इसके उपर अप्लाए करेंगे खुब सूरत सा एक फिल्टर जो के हमारे पिक्चर को लगाने वाला है चार जान और देखे गाईज आपके सामने सेंकडो फिल्टर निकल के आगे हैं और हमने जैसे के स्टार्ट के अंदर ही मैंने आपको बताया है कि हमने ग्रीन नैच्रल ब्यूटी अपने पिक्चर के उपर अप्लाई करने हैं और वैसी ही पिर आपके सामने निकल के आगे हैं तो गाईज अभी थोड़ा सा वरकोर रहा है गया वह यह कि अभी लेर्स को कर देंगे मर्ज और मर्च करने के बाद अभी हम करेंगे हैर वरक थोड़े से बालों की करेंगे सैटिंग जो कि मुझे थोड़े से अच्छे नहीं लग रहे और सेटिंग करने के लिए कन्ट्रोब, शिफ्ट एक्स लएंगे और हमारा वलों की सैटिंग करने के लिए लेकिन बालो की सैटिंग करने से पहले थोड़ा सा कैमरा राख के फिल्टर्स यूज़ करके थोड़ा सी पिक्चिर को और शाइन देना चाहरा हूं वह भी मैं करने लगा हूं कैमरा राख के अंदर जाके अगर आपको पिक्चर मेरी अच्छी लगी हो वीडियो मेरे मेरे मेरा कॉंटेंट चल लगा तो प्लीज लाइक कीजए और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजेगा थैंक यू